एलो दोस्तों वेलकम बाइक अगें इन लेटेस अंफार्मसी तो फ्रेंट्स हम पढ़े तक दी फार्मकलोजी भी फार्मसी शेक्समेटर की और उसमें हमारा टॉपिक चला था इउनिट फिप्ट का इउनिट फिप्ट ने हमारा सब कुछ कंप्रीट होगा था रहे गया था ह व्हां इंटरेस्टेट टॉपिक है आपके लिए कोरोनो फार्मकलोजी में आपको रिदम साइक्ल क्या होता है यह पढ़ना है और इंपोर्टेंट पॉइंट पॉइंट बहुत सकता है क्योंकि न्यूवली पॉइंट है इस लेक्चर में आप पहुत अच्छे से साइ www.letersonfarmacy.com पर जो भी हैं लगभग अपडेट हो चुके हैं आल लेक्चर्स नोट्स जो भी बचे हैं नियर अबाउट आप थोड़ा सा टाइम दीजिए जल्द ही आपके लिए अपडेट हो जाएंगे आपके एक्जाम के बहुत जादा पहले यह अपडेट हो जाएंग फाइस्ट, सेकेंड, थर्ड यही जो कोरोनो है आपका इसी के कोर्डिंग क्या है थोड़ा सा यहाँ पर चेंज होगा वही आपको जानना है जो कि आपको समझाएगा आपका लेटेसन फार्मसी बहुत ही इजी बे में सो बात करें कोरोनो एंड फार्मकलोजी की तो यह क्या होता है जो कोरोनो वाड़ा आपका यह क्या है यह रिलेटेड होता है टाइम के एकोर्डिंग मिस टाइम से रिलेटेड होता है कोरोनो का मतलब क्या होता है टाइम और फार्मकलोजी मिस फार्मकलोजी आप अभी तक करते रहें 근데 यह क्या होता है ılkee ट्रक अप लिए रहे तो वह क्या होता है आपकी बॉडी में रियाजर्ट होती टाइम के अकॉर्डिंग यहां पर आता है आपके लिए बाइलोजिकल टाइमिंग्स अब आईसा समझी आप जैसे आपकी बॉड़ी में क्या है आप इबरी बॉड़ी है 24 आवर्स में सभी के पास 24 आवर्स हैं तो जैसे यहां पर आप देख सकते हैं सारफेस्ट राइजिंग होता है आपके तीन त्रीस पर जो आपका इबनिंग टाइम होता है फाइब जो पीम पर उपके बॉड़ी में क्या होता है ग्रेटेस्ट कार्विडियो वेस्कुलर सिस्टेम आपका अवर्स करता है तो यह सब होता है आपकी बॉडडी के जो आपने कोई ड्रग मेडीस की लेडि ऊसके फार्माकोलोजिकल एक्षन में कुछ उसी के बारे में है, अब यह biological timing कैसे होता है, biological timing क्या है, या समझी गए होंगो कि आपके पास 24 hours है, यह 24 hours में आपकी body में means किसी भी living organism, means biomiss living and logical, means जो भी biological organism है, means जो living organism है, उसमें 24 hours में जो भी कुछ changes यह हो रहे हैं, उसी को क्या कहेंगे biological timing and इसमें जो भी drug आप ले रहे हैं, biological timing according जो भी variation होगी, उसी के science को क्या कहेंगे, कोरोनो फार्मकलोजी, मैं बार-बार repeat करहाँ कि आपको यह point clear out हो जाए, the science which deals with the study of how the effect of drug vary with biological timings and endogenous periodicities, means biological timing के according, जैसे morning में आपकी body का कुछ change, कुछ क्या है, situation अलग है, evening में कुछ अलग है, afternoon में कुछ अलग है, noon में कुछ अलग है, night में कुछ अलग है, जार। क्योंकि यह क्या होता है ड्रग का एक्षन भी उसी के पॉर्डिंग होता है मैं अभी जास्ट आपको इक्जाम्पल दूंगा इसी लेक्चर में उसका जहां पर जब मैं बात करूंगा कोरोनो थेरापी के बारे में तो यह आपका सब कुछ था कॉरोनो फम फाकुलोजिके बारे में जो भी अगर इसमें कुछ गरबढुडी होती ही जो आपका पॉरोनो फाकुलोजिक का तरह सिस्टम है लीट कर देगा ईडिसराइगा कोफिक कि कि रिदम क्या होता है repeated series of events in body e Specs आपके पास कि क्या है every day के लिए 24 hour थे और उसमें जो भी repeated series हो रही है इवेंट की वो आपके लिए होता है rhythm यह rhythm ही क्या कहलाता है thoughts were thirty singly ऐब्स就्क्राफ directement लिए आपका कोई duration डिपेंडेंट नहीं होता फस इतना सा difference है आपके rhythm and cycle में जो आपका rhythm है वो duration dependent होता कि 24 hours में जो कुछ हो रहा है जो कुछ repeat हो रहा है वो आपका rhythm होता है जो cycle है उसी 24 hours में जितने भी cycles मिलकर एक rhythm का क्या करती है preparation करती है इसी के cycle के according एक rhythm आकर होती है जैसे यहाँ पर आप समझेए आपकी body में कहाँ जैसे cycles are originated by intrinsic factor में cycle आपकी body में intrinsic factor के according generate होती है the duration and magnitude of change in cardiac cycle is influenced by nerve impulses, medication and temperature अब यह cycle क्या होती है यह change हो सकती है आपके nerve impulse के according उसमें जो भी effect कास करेगा तो यह आपके cardiac cycle को भी effect करेगा medication लेना है temperature तो उसके according आपका cardiac cycle change होता रहता है, but जो आपका यह rhythm है, rhythm क्या होता है इस biological rhythm compose of repeated unit card cycle means जो repeated unit cycle की होती है उसी के क्या होता है rhythm का composition करती है उसी को rhythm को बनाती है तो rhythm and बहुत चादा कुछ इसमें difference है नहीं rhythm and cycle में बस क्या होता है, जो cycle होती है यह आपका duration dependent नहीं होता रिदम होता है आपके 24 hours में जो भी जितनी भी cycle हो रही है जितनी भी cycles बन रही है वो आपके rhythm को compose करती उसको बनाती है बात करता है rhythm के definition की perfect a sequence of regularly recurring quantitative change in particular variable biological process in similar order in same interval मिस आप जैसे सुबा उठ रहे हैं आपने दोपा मिस आपने 9 बजे खाना खाया तो वह क्या है आपने जो भी timing आज ली और दूसरे दिन भी वही ली तो वह क्या होता है day and night, day and night बिस दो दिन का आपने जब लिया तो वह आपके लिए हो जाता है rhythm आप इसको ऐसे समझे जैसे कि यहाँ आप यहाँ से start हुआ यह क्या हुआ आपका day portion है यहाँ से आपने जैसी यहाँ से यह ऐसा गया यह आपका पूरा का पूरा दिन का पूरा कुछ हो गया यहाँ पर आपका डाउन वा तो यह भी आपका यह की पूरा night portion मिस इसमें timing पर आपने जो जो किया तो यहाँ से यह जो कुछ हो रहा है यह आपका cycle हो जाता है यह दोनों cycle मिलाकर एक rhythm का क्या है composition करेंगे मिस यह जो आपका day and night का जो भी कुछ हुआ तो आपके rhythm को बनाएंगे यह क्या होता है यह same मिस similar होता है same order में होता है same interval same timing पर यह होता है and same interval पर मिस इसमें क्या है पहुँछ जाता variation नहीं होती अब क्या आता है circadian rhythm क्या होता है चेंज इन फिजिकल मेंटल सा इक्सप्रेशनल एक्टिविटी इन टाइम आप साइकल ऑफ 24 आवर्स आपके 24 आवर्स के जो cycle होती है उसमें बहुत सारी cycle होती है कोई एक नहीं रिदम आपकी एक होती है लेकिन cycle आपके पहुत सारे होते है तो यह क्या होता है इसमें जो भी चेंज फिजकल हो रहा है मेंटल चेंज हो रहा है क्या होता है आपका कहलाता है cricardian rhythm आप बात करते हैं तो और rhythm के बारे में और थ्वड़ा आप बीप चलें when the source of change is elected by extrinsic factor जैसे light या temperature के थुरू आपकी body में क्या है कुछ change हो रहा है तो क्या होगा उसी को क्या कहेंगे when the change is fully stabilized it should be prevalent for a specific time period even in disappearance of environmental changes अब आपके body में जो change हो रहा है किसी environmental change के according हो रहा है तब भी क्या होगा rhythm को क्या है कुछ variable करेगा निक्स आता है cycle आप cycle आप समझ ही गए है कि cycle होता क्या है बहुत सारे जो आपकी body में एक duration पर जो cycle होती है जैसे cardiac cycle हो गया life cycle आपने पढ़ा ही होगा तो वो सारे cycle एक rhythm का composition करते है means each rhythm composed of many numbers of cycle अब यहाँ पर cycle के definition थोड़ा सा देखिए they are either qualitative or quantitative repetitive repetitive series of events cycle is being distinctive by the order of occurrence and not by the duration means यह क्या होता है यह occur होती है ना कि यह duration पर depend होती है जबकि आपका rhythm duration dependent होता है यहाँ पर यह cycle occur हो रही means जैसे आपकी body में temperature बढ़ा जैसे यहाँ पर आपके body में जैसे क्या बतारा light temperature में कुछ changes है तो यह क्या गरेगा एक नई cycle बनाएगा आपका cardiac cycle बढ़ सकता है अब वो cardiac cycle बढ़ा cardiac cycle घट रहा है बढ़ रहा है अब 24 hours में जितनी बार घटा बढ़ा वो आपका एक rhythm कहलाएगा यहाँ पर वही बता रहा है आपको cycles are originated by intrinsic factor आपको पता है जैसे आपकी body की internal में क्या है कुछ जैसे microorganism दाते है आपकी body का temperature बढ़ जाता है temperature बढ़ता है तो cardiac cycle में आपका cardiac जो भी है बहुत fastly work करने लगा तो वो क्या करेगा वो जो cycle है उसमें change करेगा बट आपके rhythm में जो भी क्या है प्रकंपोजेशन होगा वो इन ही cycles के त्रूँ उसमें composition होता है अब आता है biological clock सा biological rhythm इसको देखिए changes in behavioral, physiological and biological function of organism with a periodicity of 24 hours आपको मैंने जैसे बताया biological timing या biological clock तो यही होता है आपका biological timing या biological clock में जो भी 24 hours में आपके behavioral changes हो रहा है biological changes हो रहा है biological function of organism with a periodicity एक periodicity के according आपकी बोडी में 24 hours के अंदर यह सब सारे changes जो हो रहा है इसी को हम कहते है biological clock and biological rhythm next आता है the internal mechanism that regulates this is what we call the biological clock जो भी आपकी बोडी में जो mechanism है जो इसको regulate करता है उसी को हम कहते है biological clock अब इसका क्या है significance क्या ओता है आप biological clock leading to अब नेस्ट आपकी कहते है आपने rhythm पड़ लिया cycle पड़ लिया आपका कहते है significance of biological clock leading to to cor합니다 miss इसका क्या signal significance है जो कि common therapy को lead करता है अब यही आपका main point है जो कि timing getting recording आप ड्रक लेते हैं उसका एफेक्ट आपकी बोडी में बहुत जादा कुछ वरी करता है उसका फार्मकलोजिकन बहुत वरियसन कॉस करता है मिस आपके लिए बहुत एफेक्टेबुल होता है इससे आप यहां पा समझे एप्लीकेशन आप बाइलोजिकल क्लॉक सा केरिकाड रिदम रिदम ढम इसका हम यूज करते हैं ट्रीटमेंट आप डिजिस का युज होता है कैंसर में एंग्जाईना में हाइपर टैंशन में एर्थराइटिस में पैप्टिकलसर में बहुत कुछ और भी है इसको एक्जामपल से आप समझे कि कैसे यह जो आपका बालोजिकल क्लॉक एक रिकाडियर रिदम है यह आपके डिजीज को कैसे टी ट्रीट करता है और इसी को हम कहेंगे कुरोनो थेरेपी यहाँ पर आप समझे फैप्टिक अलसर आपको हो रखा है फैप्टिक अलसर में क्या होता है मैक्सिमम एकिट सेक्रेशन जो होता है आपकी बोडी में नाइट में होता है तो यही जो नाइट में जो सेक्रेशन हो रहा है तूसी के गॉर्डिंग ड्रग हम सेक्रेशन से पहले ही देंगे मिस आपके बोडी में एकिट सेक्रेशन आपको करता है कि आपका तो यह बीने वाला है तो वह वने ही नहीं देखा हुसके पहले आपको क्या है आपकी बोडि उसके लिए उससे लड़ने के लिए उससे करने के medicine देंगे वो देंगे इसके according कि जो risk factor होने वाला है उसको हम पहले ही therapy दे दें जैसे अब आपको सुभे होने वाला है इबनिंग में ही आपने दे दिया में आपको कल होने वाला है आपने रात में ही क्या ले लिया उसके पहले आपकी बोडिंग में वो कहा है उससे fight करने के लिए आपकी बोड़ी प्रेपेर रहेगी और यहीं आपका कहला था है कोरोनो फार्मकलोजी जिसमें हम बालोचकल टाइम बालोचकल क्लॉक एंड जो हमारा क्रिकार्डियर रिदम है इसका हम यूज करते हैं डिजीज के ट्रीटमेंट में यही आपकी कोरोनो थेरेपी होती है cns disorder में आप देख लिजिए एपिलेप्सी होता है डेप्रेशन हो रहा है तो वहाँ हम क्या करेंगे गाबा जो पेंटिन है बिफोर वाल कप इन दा बॉर्णिंग आपको वाल करना है मॉर्णिंग में उससे पहले आपको जो आपका गाबा पेंटिन ड्रग है इसको आप ल होने वाला है आपको यह पहले पता है मिस आपको पूर्बा नुभास हो रहा है कि आप हमको डेप्रेशन हो रहा है या हो सकता है तो आप पर पहले ड्रग ने आपको आपने ले लेए और आप मौर्निंग में उठें वह आपका कुछ नहीं होगा आप आरेडिवादी अब आप यसे acute pain हो रहा है तो फेंटानिल आप लेते हैं अब ले लेंगे कार्डियो टोनिक ले लेते हैं अगर आप हल्को हर्ट आटेक आने वाला है तो यह सारे होते हैं को पॉइंट में आपको क्या है कुछ होने वाला है बट आप ने उसके पहले treatment ले लिया क्योंकि आपको क्या है यह पता लगा लिया गया कि हाँ आपकी बॉड़ी में यह हो सकता है तो मॉर्णिंग में आपको अगर यह प्रॉब्लम होने वाले तो उसके पहली आपको उसका treatment दे दिया गया according to biological clock and क्रिकाडियर रिदम that is called क्रोनो थेरापी तो इसी के साथ आपका फॉर्मकलोजी का unit 5 completely पहुत अच्छे से में complete होता है कोई भी पॉइंट आपको ना सुझना है कोई डाउट हो हमको कमेंट बाक्स में तुरंत पूचें आपको जरूर reply दाएगा अगर कोई डाउट हो आप हमारे वर्टेब ग्रूप पर जाने होकर हमसे personally भी पूह सकते हैं नोट्स के लि